हलो स्टूडेंट्स वेलकम टू ग्लोबल ओनलाइन दिस इस अंकीता सूथ सो पेपर वन के फाइनल रविजिन में ICTE यूनिट के most important concepts को आज हम कवर करेंगे अगले 60 मिनट्स के अंदर ये पूरे यूनिट हमारी revise हो जाएगी और यहां से ही आपको एक clear idea भी मिल जाएगा कि कैसे topics exam में आते हैं और कौन-कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि पक्का आपके upcoming exam में आएंगी उन सभी चीजों का ध्यान रखते हुए फिर session को शुरू करते हैं Students इसकम समय में paper 1 की तयारी करना बिलकुल possible है बस आपको इसके लिए एक proper guidance के साथ और examination के difficulty level के हिसाब से smart preparation करनी होगी और इन सभी चीजों का ध्यान रखते हुए paper 1 का complete course में लेकर आई हूँ जहां पर daily आपको 2-3 live lectures मिलेंगे जिसके साथ आपका पूरा syllabus cover हो जाएगा साथ ही हम आपको unit wise और topic wise recorded sessions भी देते हैं ताकि इस कम समय में जल्दी से आप सभी हर एक unit को cover कर सकें दो whatsapp numbers आपको दे रही हूँ आप इन पर contact करके इसकी पूरी जानकारी ले सकते हो और इस course के साथ students आप सभी को हमारे एक special whatsapp group में add किया जाएगा जिसमें हर class के बाद आपको pdf notes मिल जाएंगे जिससे कि आपका notes बनाने का और mcqs note करने का समय भी बच जाएगा and revision के लिए ये 5000 questions हैं जिसमें आपको unit wise हर question के answer के साथ explanation भी मिलेगी और इस में से आपको paper 1 में 50 में से लगबग 30 plus questions जरूर as it is देखने को मिलेंगे साथी free videos और mock test भी available हैं जिसके लिए आपको global online app डाउनलोड करना है store section पर search bar में लिखे course का नाम जैसे आप content पर जाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं bilingual course है, English, Hindi, सभी courses है आपके exam के अलावा other states के जो previous year questions है वो भी आपको answers के साथ हम provide करवाते हैं daily live lectures भी आपको हम यहाँ पर देंगे यह best course है जो कि इस कम समय में आपको exam oriented त्यारी करवाएगा और बहुत असानी से आप अच्छा score भी कर सकते हैं सबसे पहले इस session में हम देखते हैं कि ICT यानि की information and communication technology exactly होता क्या है तो देखो यह तीन चीजों से मिलकर बना है पहली है information यानि की सूचना ठीक है उससे पहले देखो आपको यह पता होना चाहिए कि ICT में हम किसके बारे में बात करते हैं हम computers के बारे में, internet के बारे में या फिर जो latest technology चल रही है उन सब के बारे में बात करते हैं सो mobile, internet और इन सब चीजों की मदद से आप लोगों को कहीं से भी बैठे हुए information मिल जाती है, सूचना मिल जाती है, कोई भी सूचना हो communication होता है, अब देखो computer, internet ये सब आपको communicate करने में यानि कि संचार यानि कि बात चीट करने में भी तो मदद कर रहे हैं आप अपने घर में बैठे, अपने किसी दूसरे friend को कहीं पर भी message कर रहे हो आप मेरी ये class देख रहे हो, आप अपने घर पर बैठे हो, मैं अपने office में बैठ कर ये video record कर रही हूँ तो ये सब technology की मदद से है, communication भी हो रहा है, information भी share यहां पर हो रही है तो ICT मतलब information and communication technology, इसमें computer, internet, electronic, delivery system, जैसे कि radio, television, projector, ये सारी की सारी चीज़ें आती है और ये सब चीज़ें आजकल education में भी बहुत मदद कर रही है, ICT को लेकर के education को अच्छा बनाने के लिए, government of India ने भी बहुत सारे initiatives लिये हैं तो ये सब चीज़ें आजकी इस unit में हम cover करेंगे, ठीक है सबसे पहले हम computer के basic से शुरू करेंगे, computer में चार components होती है, input output devices, processing device और storage device तो आपको पता होगा कि computer में इस तरीकी के जो screen होती है, उसको क्या बोलते हैं, उसको monitor बोलते हैं, इसको बोलते है keyboard ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर छोटा सा जो एक device होता है, उसको बोला जाता है mouse और एक device होती है, जिसको बोला जाता है CPU, ये main components है computer के अब देखो, जो CPU है, CPU को बोला जाता है brain of computer, ये एक question exam में पूछा जा सकता है, CPU का मतलब brain of computer, ठीक है अब यहाँ पर ये जो दो चीजे हैं, processing devices और storage devices, ये दोनों ही processing और storage जो CPU के अंदर ही आता है CPU को तीन हिस्सों में बांटा किया है, exam में शौर question आएगा, वो तीन हिस्से कौन कौन से है, एक है CU, एक है ALU, और तीसरा है memory ठीक है, CU की full form क्या होती है, control unit, ALU की full form, exam में full form भी बहुत बार पूछी जाती है AU की full form क्या होती है, arithmetic and logical unit, और उसके बाद memory तो आपको पता ही है, memory किसले use होता है ये आपको storage में मदद करता है, तो ये हिस्से होते हैं CPU के, ठीक है, so main four components है, जिसमें input devices क्या करती है data को computer के अंदर enter करने में हमें मदद करती है, ठीक है, अब जैसे keyboard है, keyboard में छोटे-छोटे buttons होते हैं, बने वो इस तरीके से buttons होते हैं, अब इस button से अगर मैंने A प्रेस किया, तो ये क्या करेगा ये data को enter करेगा, इसके अंदर पहले भेजेगा CPU से और CPU डिस्प्ले करवाएगा monitor से, तो input devices वो devices होती हैं, जिसकी मदद से हम computer के अंदर कोई भी data को enter कर सकते हैं, वहीं दूसरे तरफ होते हैं, हमारे पास output devices, so output devices वो devices होती हैं, वो devices होती हैं, जो की computer के अंदर की चीजें, computer के, यानि कि इसे बोल सकते हैं, computer के memory में जो भी चीजें हैं, computer के CPU में, brain में जो कुछ भी चीजें हैं, उन सब को हमें display करवाने में मदद करती हैं, that is output devices, list of input output devices exam में आता है, अगर आपने previous year questions देखे हैं, तो आगे हम detail में देख जैसे keyboard एक मैंने बताया, keyboard से keys, buttons को प्रेस करेंगे, जो भी type करना है, words टाइप करने है, वो अंदर जाएंगे, और हमें, कहां दिखेंगे, monitor में दिखेंगे, जो computer की screen होती है, उसमें दिखेंगे, तो monitor क्या हुआ, ये output device हुआ, देखो input devices को इस तरीके से भी लिख सकते हैं i-p, output devices को o-p, ठीक है, so keyboard एक input device है, mouse एक input device है, mouse में कितने buttons होते हैं, mouse में तीन buttons होते हैं, एक left click, एक right वाला click, और एक scroll bar, जिसको बीच में हम उपर नीचे घुमाते हैं, ठीक है, उसके बाद आता है joystick, so joystick क्या है, ये gaming के लिए आपको help करता है, trackball, ये भी gaming के लिए होता है, scanner, scanner क्या करता है, आप लोग उने देखो, जब form भरा है, you just in it का, तो उस समय पे आपको बोला जाता है, कि आप लोग अपनी passport size photo को scan करके upload कीजिए, अपने signature को scan करके upload कीजिए, वो क्या होता है, आपके पास अगर paper के format में कोई चीज है, कागस के उपर कोई चीज है, उसको computer के अंदर अगर enter करना है, computer के अंदर एक photo के रूप में डालना है, तो उसके लिए scanner को use किया जाता है, अभी तो हम क्या करते हैं, अभी तो paper की photo खिंचते हैं, और अपने computer में डिया laptop में transfer कर देते हैं, लेकिन printer के साथ relate करके बताऊंगी, ठीक है, touch screen, web camera, webcam क्या करता है, जो भी आपके computer के बाहर चल रहा है, आसपास चल रहा है, उस सब को computer के अंदर डालने में मदद करता है, microphone क्या करता है, अवाज अंदर enter करने में मदद करता है, तो ये सब होती है, input devices, नेक्स्ट आज आदा है, output devices, so output devices, वो devices होती है, जो की computer के memory में, या CPU में जो भी चीज़े हैं, उनको हमें display करवाने में मदद करती है, output devices को display devices के नाम से भी जाना जाता है, जैसे की monitor है, आपके computer के अंदर जो भी गाने है, जो भी movies है, जो भी videos है, उसको display कौन करवाता है, monitor क करवाता है, आपने keyboard से कोई button प्रेस किया, उसको display कौन करवाता है, monitor करवाता है, इसके अलावा जैसे हमने scanner देखा था, scanner ने किसी भी चीज़ को scan किया, वो photo बन गई, वो कहां पर आई, monitor में दिखेगी आपको है ना, दूसरा है printer, headphone, headphone, headphone आवाज हमें बाहर निकाल कर देते पर बहुत बड़े से देखा जा सकता है, GPS location, plotter, video card, speakers और sound card, अब देखो, यहां पर पहले हम बात करते है printer और plotter के बारे में, printer तो आपको पता ही है, अब आप सब का UGC net का admit card आया है, admit card आने वाला है मितलब, इस admit card को download करोगे अपने mobile में, उसके बाद exam के लिए ते इसको print करके आपको ले जाना है, है ना, तो print करने के लिए printer use होता है, कि आपके mobile या computer के अंदर जो भी format है, जो image के format में या अंदर चीज़े होती है, उसको paper पे लेकर आने के लिए printer काम आता है, वहीं अगर plotter की बात करें, ये भी ऐसे ही काम करता है, लेकिन जो बड़े-बड़ between scanner and printer, ठीक है, सो हम जैसे की बात कर रहे थे scanner और printer के बारे में, तो scanner क्या करता है, आपके पास page है, कोई photo है, ठीक है, paper के format में है, इसको ऐसे लिखते हैं, आपको easy समझाने के लिए paper के format में कोई भी चीज़ है, उसको digital format में convert करने के लिए scanner का use किया जाता है, ठीक है, यह होता है, अगर इसको हम ICT की भाशा में बोलें, तो scanner क्या करता है, scanner, hard copy को soft copy में convert करने में, आपको मदद करता है, दूसरी तरफ आ जाता है printer, ठीक है, सो यह क्या करता है, जो भी आपके computer के अंदर digital format में है, चाहे कोई photo है, चाहे कोई भी document है, जब उस document को आपने paper पर लेकर आना है, एक page के format में आपको वो अपने हाथ में चाहिए, तो उसके लिए use होता है printer, ठीक है, तो यह क्या बोलते हैं, इसको ICT के form में, soft copy to hard copy, ठीक है, यह होता है, तो इस चीज़ को याद रख लीजे, soft copy और hard copy में बता देती हूँ, soft copy वो होती है, जिसको हम लोग touch नहीं कर सकते, जो की एक digital format में होती है, किसी भी mobile में आपके पास कोई photo है, ठीक है, mobile में आप लोगों के पास document है, यह होता है soft copy, जिसको we cannot touch, दूसरे तरफ आता है hard copy, वो वो चीज़े होती है, जिसको हम लोग touch कर सकते हैं, ठीक है, अब आपके mobile में आपने अपनी photo खींची, उसके बाद आपने क्या किया, उस photo को print करवाके, बड़ी frame करवाके लगा दिया, तो पहले जब तक वो mobile में थी, वो digital format में थी, तो वो soft copy थी, जब उसको बड़ी photo बना दिया, तो वो क्या हो गई, hard copy बन गई, ठीक है, तो यह होता है difference between hard copy and soft copy, तो यहाँ से I hope hardware, software, hard copy, soft copy, सब नेक्स्ट आजाता है keyboard, keyboard क्या है, एक input device है, अगर हम लोग बात करें standard keyboard की, अब गिनने मतलग जाना, अपने घर के keyboard में, अपने घर में जो भी है, उसमें गिनने मतलग जाना, सब keyboard में वैसे तो अलग-अलग keys होती है कई keyboard में ये वाला part होता ही नहीं है ये वाला पूरा part होता ही नहीं है नंबर सिरफ यहीं से use करने होते है ठीक है तो जो standard keyboard होता है उसमें 104 बतन होते है तो exam में कभी भी पूछा चाए अपने घर के computer के buttons नहीं लिखने standard के लिखने है वो 104 है तो इनको अलग-अलग हिस्सों में बांटा गया है ठीक है अलग-अलग हिस्सों में बांटा गया है जिसमें की पहले आजाती है function keys सबसे उपर देखोगे छोटा-छोटा सा लिखा होगा जहांपर buttons है F1 से लेकर F12 तक function keys इनके अपने कुछ functions होते हैं जैसे अगर आप लोगों को मैं बताऊँ अगर आप लोग F6 प्रेस करते हो तो आपका computer और laptop mute हो जाता है ठीक है F7 प्रेस करते हो तो volume कम हो जाएगा F8 प्रेस करोगे तो volume बड़ जाएगा यह function है इनकी automatically function होते हैं पहले से सेट किये हुए ठीक है बस इनको दबाना है और काम हो जाएगा escape button होता है किसी जगह से बाहर निकलना जिसी यह PPT है अभी मैं इसमें escape button दबाऊंगी corner वाला चोटा सा button दबाऊंगी तो यह exit हो जाएगा यहां से ठीक है इसके बाद आते है alphabet keys A से Z तक alphabet होते है ठीक है उसके बाद आते है number keys 0 से 9 तक number keys होते है उसके बाद आते है arrow keys यह जो 4 arrow होते है उपर नीचे left और right ठीक है इसके बाद आता है एक space bar होता है ठीक है एक space bar होता है दो enter button होते है एक enter button यह वाला होता है और एक enter button यहां पर होता है ठीक है अगर यहां पर ना हो तो enter होता है फिर भी तर ठीक है उसके बाद होता है हमारे पास delete button होता है ठीक है बैक स्पेस का बटन होता है, यह सब काटेगीरी होती है, यह जो special keys होती है ना, जैसे कि less than, greater than, comma, यह percentage यह सब special keys है, control keys कौन सी है, एक तो CTRL लिखा होता है, वो control ही होता है, इसका मतलब CTRL बटन यह control की के अंदर आता है, उसके बाद हमारे पास alt alt लिखा होता है, ठीक है, उसक क्या है, यह सब control buttons है, अब एक और homework question दे रही हूँ, revision के लिए है, 100% किसी ना किसी shift में यह question आएगा, वो यह है, कि बताईए मुझे, caps lock जो होता है, वो किसके लिए use होता है, क्या benefit है, एक line में फटा-फट बता दीजिए, ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, वो है printers, so printer मैंने आपको बताया, printer के प्रकार exam में जरूर पूछे जाते हैं, खास करके eugicinate exam में तो जरूर ही आते हैं printer के प्रकार, so इस table को ध्यान से देख लीजिए, तो printers को दो हिस्सों में बाटा गया है, पहला है impact, दूसरा है non-impact, impact printers वो होते हैं, जो कि directly printer का head, इसको ऐसे लिखते हैं, head of printer, directly touch करता है अगर paper के साथ, तो उसको impact printer बोला जाता है, non-impact printer होते हैं, जो कि head paper को touch नहीं करता, ये दुकुर से ही words के लिए spray कर देता है, ठीक है, exam में देखो, जो question आया था, वो ये आया था, कि chain printer कौन से परकार का printer है, तो आपके पास अगर option है line printer, तो भी ठीक है, या फिर option हो सकता है impact printer, तो आपको ऐसे याद रखना है, ठीक है, so impact printer को दो हिस्सों में बांटा गया है, character और line, character printer क्या करता है, character by character चीज़ों को print करता है, जैसे a, b, c, ऐसे character by character करेगा, एक एक शब्द को करेगा print, line printer क्या करता है, पूरी line को इस तरीके से पूरे में ऐसे print करता चलेगा, ठीक है, character printer, dot matrix, और daisy wheel printer, इसमें हिंदी, English, medium वालों का कोई अलग चीज़ नहीं है, तो आप लोग थोड़ा सा patience रख के इसको याद रख लीज़ेगा, ठीक है, हिंदी व इसी तरीके से ये भी पूछा जाता है, जैसे line printer, इसके तीन प्रकार होते है, drum printer, chain printer, और band printer, ठीक है, जाधा तर इसमें जो questions आते हैं, वो drum और chain printer में से पूछे जाते हैं, ठीक है, सो आपको पता होनी चाहिए ये चीज़े, next आज आता है, non impact printer, इसमें है, ink jet, laser और thermal, ये त प्रकार, बस आपको detail में नहीं जाना, कि किसकी क्या working है, किसने किसको कब बनाया, क्या क्या इसका process है, कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिरफ ये नाम याद रख लीजिएगा, chain printer, किस category में आता है, ये आता है, impact printer में, laser printer आता है, non impact में, इसको याद रखने का एक त कम exam में पूछी जाती है, अब देखो, मैंने बताया, non impact जो की, जिसमें की printer का head paper को touch नहीं करता है, है ना, तो जहां पर paper ये है, head touch नहीं कर रहा, तो वो ink कैसे करेगा, वो print कैसे करेगा, तो वो spray मारेगा, वो laser यहाँ पर देगा, ठीके, दूर से वो laser light से wards को print करेगा, व ink fank करवा पर print हो रहा है, दूसरे में laser के through print हो रहा है, बागी के जितने आएंगे, वो impact में आजाएंगे, याद हो गया, clear है, तो मुझे comment ज़रूर करके बतायेगा, अभी भी समझ नहीं आया, और printer पर आप चाहते हो कि detail में एक video लेकर आऊं, या फिर complete input और output devices पर, एक detailed video तो मुझे comment करके बतायेगा, मैं जरूर आपके request को पूरा करूँगी, अगला है, which of the following groups are only input devices, तो देखो ये एक previous year question है, इसमें पूछा है कि किसमें सिरफ और सिरफ input devices ही है, तो किसमें है, mouse input है, keyboard input है, monitor आगया output, joystick में input है, तो ये वाला option तो गलत हो गया, उसके बाद mouse input, keyboard input scanner input, joystick input और light pen भी input है, तो ये सही answer है, अगला भी देख लेते है, input है, ये भी input है, printer output है, और यहाँ पर भी printer है, monitor है, जो दोनों output devices है, तो correct answer है, option number 2, ठीक है, ये रहा, अब आते हैं, brain of computer पर जो की होता है, CPU, तो CPU का full form पहले आपको पता होना चाहिए, इसकी full form है, central processing unit, ठीक ह ये एक ऐसी unit है, जो की computer का सारा कुछ process करने के लिए responsible है, computer में monitor में हमें सब कुछ दिखता है, लेकिन, अब जैसे मैं बोल रही हूँ, मेरा मुँ काम कर रहा है, मैं लिख रही हूँ, मेरे हाथ काम कर रहे है, ठीक है, लेकिन इन सब को instructions कौन दे रहा है, मेरा brain दे रहा है, म मेरे brain में, तो वैसे ही computer के case में होता है, आप चाहे keyboard से keys को press कर रहे हो, printer से paper को print कर रहे हो, गाना चला रहे हो, वीडियो चला रहे हो, जिसको आप monitor की screen पर देख सकते हो, लेकिन ये सब चीजे कहां पे इनको process कौन कर रहा है, brain कर रहा है, जिसको central processing unit बोला जाता है, clear है, value, memory unit, और control unit, इसको cu बोलते हैं, exam में question आते हैं, बहुत बच्चों को ICT tough लगता है, लेकिन मुझे surety है कि इतने interesting way में अगर पढ़ोगे तो कभी नहीं भूलोगे, फटा-फट से इसको, चाहो तो exam से एक दिन पहले भी ये video देख लेना, ताकि एक बार quick revision आपकी हो जाए, जितने भी arithmetic का मतलब, arithmetic आपने सुना होगा math में, है न, तो जितनी भी calculations and related चीज़ें होती है, वो सारी ALU वाला department देखता है, किसी चीज़ को control करना, computer के साथ कितनी चीज़ें, keyboard है, mouse है, CPU है, speakers लगा रखे हैं, इतनी सारी चीज़े हैं, इतनी सारी चीज़े हैं, इन सब को control क करना, इनके काम को control करना, किसका department है, control unit का department है, memory unit storage के लिए use होता है, memory unit अपने आपे एक बहुत बड़ा topic है, so, इसमें से भी sure question आता है, अच्छे से पढ़ दीज़ेगा भी, when the data and instructions are entered in the computer, where they are stored, in fact, inside the computer, there are different storage areas, where it keeps data or information permanently or temporarily while working, जिसको की memory of computer बोला जाता है, अब जितनी भी instructions है, मैं अपने computer को बोल रही हूँ, एक paper को print करवाने के लिए, so, ये जो paper print होगा, इसको instructions तो हमने दे दी, लेकिन इसकी जो processing है, इसको कौन कर रहा है, इसको सिरफ CPU ही कर रहा है, आप लोगों ने मुझसे कोई question पूछ लिया, मैं मुझसे बोल रही हूँ सका answer, लेकिन मुझे instructions मेरी जो दिमाग में processing है, मेरे को जो चीजें याद है, उसको recall करने में कौन मदद कर रहा है, मेरा दिमाग, वही चीज है, CPU, memory, ठिक है, the memory of computer, उसको दो हिस्सों में बांटा गया है, primary, यानि कि प्राथमिक memory, और secondary, माध्य अब देखो, इसको एक example के साथ बताती हूँ, आप सब के पास mobile phone है, छोटा बड़ा Android कोई भी phone है, mobile phone तो सब के पास है है ना, अब क्या हो रहा है, इस mobile phone को जब आप खरीदते हूँ, तो उसमें पहले से कुछ memory space होता है ना, memory space होता है, आप पूछते हो कितने GB की RAM है, जी पूछते हो, तो ये जो memory होती है, जो की internal होती है, पहले से होती है, तो उसको बोला जाता है primary memory, ठीक है, और अब तो नहीं, लेकिन पहले क्या होता था, mobile में, mobile में क्या use करते थे सब लोग, memory card use करते थे, कोई 2GB का, कोई 4GB का, कोई 6GB का, छोटा सा card डालते थे ना, memory के या नहीं करना, वो आपकी अपनी choice होती थी, पहले भी और अब भी, तो memory card क्या है, ये है, एक secondary memory, second number पर आती है, जिसको add करना या नहीं करना, आपकी choice होती है, लेकिन primary memory पहले से होती है, internal memory होती है, ठीक है, सो इसपे जाने से पहले आपको ये बता देती हूँ, देखो, दो प्रकार की memory है, primary memory और secondary memory, internal memory और extra जो add करते हैं, external memory, अब यहाँ पर question आता है, कि RAM और home जो है, वो primary memory है, या फिर secondary memory है, तो आपको पता होना चाहिए, इस तरीके से इसको divide किया गया है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, कि RAM और home primary memory होती है, ठीक है, RAM के दो प्रकार है, SRAM और DRAM, S, देखो RAM की full form क्या होती है, random access memory, ठीक है, ROM की full form क्या होती है, read only memory, यह याद रख लीजए, इंग्लिश हिंदी दोनों के लिए सेम चीज़े है, SRAM में S का मतलब क्या होता है, static, और DRAM में D का मतलब होता है, dynamic, ठीक है, PROM, ROM मतलब read only memory, P का मतलब programmable read only memory, उसके बाद आ गया EP ROM, P तो programmable ही रहेगा, E का मतलब आ जाएगा, erasable PROM, ठीक है, PROM मतलब programmable ROM, EP ROM मतलब erasable, programmable, read only memory, उसके बाद है, EEP ROM, वो हो जाता है, electrical, electrically, erasable, programmable, read only memory, तो यह 1, 2 and 3, यह तीन प्रकार है, ROM के, full form जरूर याद रखिए, S मतलब static, D मतलब dynamic, एक्जाम में जरूर जरूर question आएगा ही, okay, secondary memory में तीन प्रकार है, magnetic storage, optical storage और flash storage, यह भी बहुत important है, अब देखो सबसे पहले हम optical storage की बात करते हैं, अब यहाँ पर इसमें आता है दो चीज़ें, CD, ठीक है, optical में दो चीज़ें आती है, CD and DVD, अब मैंने दे दिया फिर एक और homework question, यह आप लोग अगर previous year question देखोगे न, कम से कम 8 से 10 बार यही question आया है, कि CD और DVD की full form क्या होती है, यह आपने मुझे बताना है, मैं नहीं बता रही हूँ, ठीक है, exam qualify करना चाहते हो, तो जरूर इसका answer चेक करके मुझे comment करके बताईए, ताकि आप दूसरे बच्चों के भी मदद कर सको, सो CD और DVD, उसके बाद HDD, hard disk drive, HDD, hard disk drive, okay, floppy disk और magnetic tape, जो वो tapes होती थी न, पहले गाने सुना करते थे, ऐसे वो radio की, radio नहीं वो ऐसे tape होती थी, काले रंग की उसमें तार सी होती थी, है न, अंदर तार नहीं, वो पत्ली सी, थिन सी, एक scale सी बनी होती थी, वो magnetic tape होती है, pen drive और memory card तो आपको पता है, यह, यह flash storage होते हैं, अब यहाँ पर memory के storage, memory के level की बात करें, तो देखो main memory, जिसका नाम ही main है, तो वो primary होगी, है न, उसके बाद आती है auxiliary memory, magnetic disk और magnetic tape, cache memory और register memory, इस तरीके से याद रख लीजिए, सबसे zero level पर होते हैं, CPU register जिसको register memory बोलते हैं, फिर आते हैं level 1 पर cache memory जिसको SRAM बोलते हैं, level 2 पर आता है DRAM, उसके बाद level 3 पर आता है magnetic disk, disk storage और level 4 आपके सामने हैं, optical disk और magnetic tapes, इसमें कोई sequence, इसमें sequence बहुत important है, याद रखना, कोई trick नहीं है, बस एक दो बार पढ़ लीजिए, याद हो जाएगी चीज़ें, ठीके, PYQ देख लीजिए, जरूर इसमें से question आते हैं, अब देखिए, यहाँ पर है, read only memories, volatile memory, random access memories, volatile memory, सो correct answer है, कौन सी statement, अच्छा ये भी है, secondary memories, volatile memory, कौन सी statement true है, तो यहाँ पर सिरफ, Q ही true है, यह वाली true है सिरफ, कैसे true है, देखू, मैं आपको बताती हूँ, इसमें difference, यह भी बताती हूँ, कि volatile और non-volatile क्या होता है, रोम की बात करते हैं, statement number P जो है, रोम होता है, आपके पास non-volatile memory, ठीक है, उसके बाद RAM होता है, volatile memory, ठीक है, इसके बाद secondary memory, secondary memory हमने अभी पढ़ा, secondary memory क्या है, ना यह volatile है, क्या है, यह भी आपके पास non-volatile ही होता है, अब देखो, non-volatile को याद रखने का तरीका बताती हूँ, non-erasable, erasable का मतलब होता है, जिसको, non-erasable होता है, जिसको मिटा नहीं सकते हैं हम, that is called non-erasable, अब RAM है, volatile, यानि कि इसको हम क्या कर सकते हैं, यह computer से मिटा सकते हैं, एक बहुत ही अच्छी example के साथ यह चीजे मैं आपको बताती हूँ, ठीके, तो देखो, आप लोगों ने अपने mobile phone में क्या किया है, एक आपने Chrome भी open किया है, एक आप लोग YouTube पे मेरी वीडियो देख रहे हो, ठीके, साथ में आप लोगों ने Chrome पे कुछ पढ़ भी रहे हो, ठीके, आप लोगों ने थोड़ी देर पहले Instagram भी चलाया था, आपने Facebook भी चलाया था, आपने Global Online आप को भी open किया था, तो यह क्या हो गया, यह सारी चीजे जब open होती है, आपको पता है ना, current tabs में उसको सब को हम देख सकते हैं, यह तो पता ही होगा, अपने mobile में हमको सब दिख जाता है कि इससे पहले हमने क्या क्या चीजे उपन की है, अब एक बार आप इस सब चीजें को open करने के बाद, अपने mobile को जब switch off करते हो, तो क्या होता है, वो सारे tabs कायब हो जाते हैं, बिल्कुल zero tab पे आपका phone रहता है, तो यह सारी memory, इस तरीके के memory, जब हम एक बार अपने mobile को, या अपने computer को, या अपने device को, एक बार जब हम अपने device को off कर देते हैं, तो जो memory, erase हो जाती है, उस memory क volatile memory बोला जाता है, ओके, clear है, उस memory को volatile memory बोला जाता है, non-volatile memory क्या होती है, एक ऐसी memory जिसको आप चाहिए अपना mobile, अब देखो आप लोगों ने mobile को switch off किया, आपका facebook यह जो कुछ भी tabs थे, यह recent tabs में से हट गए, क्योंकि volatile है, लेकिन आपके facebook के अंदर का data, आपकी login details, आप youtube पे जो history देख रहे थे, वो सब delete होगा, नहीं होगा, तो यह क्या है, यह non-volatile memory है, इसको देख लीजिए, a storage device is set to be volatile only if it maintains its data while the device is switched off, ठीक है, so RAM क्या है, volatile है, okay, next है, a combination of 8 bits is called a byte, इसमें detail में नहीं जाना, इसको ऐसे याद रख लो, 8 छोटी छोटे bits को मिला करके, 1 byte बनता है, ठीक है, अब यह सारी storage units हैं, जिसको आप यह देख सकते हो, इसमें एक missing है, वो है bit, सबसे छोटी memory unit bit, फिर byte, फिर kilobyte, जिसको आप kb बोलते हो, kb के नाम से जानते हो, mb, gb, आप बोलते हो नो मुझे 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 इतने gb data rows मिलते है, 2 gb, 5 gb, तो यह क्या है, यह gigabyte है, एक गाना download करे हो, कितने mb का है, 2 mb, 5 mb, तो वो megabyte होते है, उसके बाद terabyte tb, petabyte pb, exabyte eb, zettabyte zb, ytabyte yb, ठीक है, इस वैसे याद रख सकते हो, अब इसको याद रखने का एक और चीज़ है, देखो, 1024 bytes को मिला कर, इस table को भी देखते रहेगेगा, यह जो black screen पर है, एक bit, sorry, 8 bits को मिला करके, 8 byte बनता है, ठीक है, 1024 bytes को मिला करके, 1 kilobyte बनता है, सबसे चोटा bit था, चोटे-चोटे 8 bits को मिला के, 1 byte बना, और 1024 bytes को मिला करके, kilobyte बना, इसके बाद, 1024 kilobyte को मिलाएंगे, तो क्या बन जाएगा, 1 megabyte बन जाएगा, चोटे-चोटे kilobyte को मिला करके, megabyte बनेगा, 1024 megabyte को मिलाएंगे, तो 1 GB बनेगा, 1024 GB को मिलाएंगे, तो 1 TV बनेगा, तो इस तरीके से memory units होती है, इसको bits और bytes में store किया जाता है, 1 GB is equal to what, GB से छोटा क्या होता है, homework के लिए मैंने दे दिया question, बताईए, अब भी बताया मैंने, ठीके, 1 GB is equal to what, ऐसे answer में नहीं लिखना है कि option number 3, option number 4, समझ में नहीं आता कि आप कौन से question का answer दे रहे हो, ठीके, तो इसको आप ऐसे लिखे, 1 GB is equal to, जो भी आप का answer है, comment करके बता दीचिए, previous year question है, कम से कम 5-6 बार आ चुका है, which of the following represents 1 billion characters, so 1 billion character होते हैं GB में, अब आते हैं hardware और software पर, already मैं आपको बता चुकी हूँ, hardware वो devices होती हैं, जिसको हम touch कर सकते हैं, hard devices होती हैं, और software वो device होती हैं, जिसको हम touch नहीं कर सकते, लेकिन use में यही आती है, hardware के internal में यह काम करती हैं, ठीके, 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 students, so इसके बाद, अब जैसे यह जितने भी softwares हैं, whatsapp है, facebook है, यह है, यह है, यह है, यह है, यह सब softwares हैं, ठीके, और hardware क्या है, hardware यह सारी चीज़े हैं, जिसको आप लोग touch कर सकते हो, next, we have audio and video file format, यह जो है न, blue में, यह आपको video file format है, इसमें से question आते हैं, exam में, ठीके, याद रख लीजिए, जैसे आपको पूछा जाएगा, देखो, file format क्या होते हैं, यह बताते हैं, हमें type of file क्या है, अब जैसे हम लोगों के surname होते हैं, ठीके, ser name होते हैं न, तो surname क्या करते हैं, surname से हमें पता चलता है कि कौन किस category से है, जाती प्रजाती की वैसे बाते होनी नहीं चाहिए, लेकिन कहीं न कहीं surname से पता चल जाती है, हमारी identification होती है, हमारा surname, तो वैसे ही, computer में जो भी files होती हैं, उसमें भी एक surname होता है, जिसको की file format या फिर extension के नाम से जाना जाता है, अब जैसे किसी भी file के आगे, अगर .img लिखा है, .img नहीं, किसी भी file के आगे, अगर . करके, jpg लिखा है, तो इसका मतलब है कि वो क्या है, वो image की file है, . करके jpeg अगर लिखा है, तो वो क्या है, वो भी image file है, song होते है, .mp3, कहीं पर भी .mp3 लिखा होगा, तो easily समझ जाओगे कि ये क्या है, ये एक song है, ठीक है, .mp4, कि एक video file है, ठीक है, इसके अलावा .pdf, .pdf आप लोग बोलते हो ना, बार बर ग्रुप में message करते हो, कि मैं, आपके जो lecture है, इसकी pdf हमें बेजिए, क्या होता है pdf, पता है आप लोगों को, pdf की full form बहुल बार exam में पूछ चुके हैं, तो जो जो भी group में मुझसे pdf मांगते हैं, वो सभी का reply मुझे आना चाहिए, कि pdf की full form क्या होती है, तब ही pdf मिलेगी, ठीक है, pdf क्या होता है, ये एक text file होती है, ये तो मैंने बता दिया, लेकिन .pdf, fp का मतलब, d का मतलब, f का मतलब, चाह होता है, जिस जिसका comment आएगा, सरफ उसी को ही, इस unit की और बाकी के remaining units की pdf मिलेगी, okay, so exam equation आता है, देखो, ये सारे audio है, इसको बस पढ़ लीजिए, ज्यादा तर जो पूछे चाहते हैं, वो है mp3, mpa, m4a, ठीक है, wav, m3u, ये पूछे चाहते हैं, examine wma, ये बहुत बार पूछे गए हैं, और ये जितने भी हैं, ये blue color में, ये video files है, mp4, avi, mov, ogg, देखो, dot ogg, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, ठीक है, इसको बहुत rarely use किया जाता है, m, ये है, mpg और webm, ये सब video files हैं, ओकिये, next आ जाता है, difference between LCD and LED, LCD, दोनों ही तो TV है, फरक क्या है, आप लोग भी अपने घर में LCD ये LED यूज़ करते होंगे, क्या difference है दोनों में, पहले तो इनकी full form देख लेते हैं, LCD मतलब liquid crystal display, हिंदी medium के लिए भी चीज़े सेम है, LED का मतलब light emitting diode, बाकी कुछ नहीं पढ़ने का, चिके सिरफ इतना याद रखिए, liquid crystal display, light emitting diode, अब जो LCD होती है, वो थोड़ी सी मोटी होती है, थोड़ी सी उसकी थिकनेस जादा होती है, इसमें functions थोड़े से कम होते हैं, इसका size थोड़ा सा small होता है, इसमें हम लोग internet और wifi को बहुत easily connect करके, सब कुछ शीज़ों को access नहीं कर सकते, लेकिन अगर हम लोग LED की बात करें, ये बहुत जादा thin होती है, इसकी layer, बहुत पकली सी होती है LED, ठीके, इसमें हम लोग wifi और internet connect करके, अपने mobile phone की तरह, YouTube, ये, वो सारी, Amazon Prime, कोई भी website ले लो, सब कुछ प्ले कर सकते हैं, ठीके, बहुत जो smart TVs होते हैं, वो LED होती हैं, ओके, महंगी भी होती हैं, functions हैं, तो महंगी भी होगी, दिखते से बात है, तो ये आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, smart TV LED हैं, अगला आज आता है, कुछ important full forms, देखिए, फटा-फटे इन full forms को देखिए, एक्जाम में बहुत बार पूछी गई हैं, सबसे पहले हमने देखा, CPU, Central Processing Unit, ALU, Arithmetic Logical Unit, Graphical User Interface, GUI, ये बहुत बार आई हैं, BIOS, Basic Input Output System, USB Cable आप बोलते हो ना, हमें लापटाप कनेक्ट करना है, ये कुछ भी है, USB Cable, So, USB Cable क्या होती हैं, ये होती हैं, जो आपके मुबाइल फोन में एक अडेप्टर होते हैं, केबल होती है, चार्जर वाली, उसको अगर अलग कर देते, सिर्फ तार-तार रहने देते तो उसको USB Cable होते हैं, SKY भी बहुत बार एक्जाम में आया है, अमेरिकल स्टेंडर कोड फॉर इंफरमेशन इंटर्चेंज, रोम हमने देख लिया, CD का देखवा आंसर मैंने आपसे पूछा था, कॉम्पैक्ट डिस्क होता है, CGA, कलर ग्राफिक्स, अडेप्टर, CSS का स्केडिंग स्टाइल EP room हमने अभी डिसकस किया, HTML जो भी web pages होते हैं, website साब चलाते हो, उन website के designing में जो language use होती है, वो HTML होती है, और उसको और इच्छा design देने के लिए उसके साथ CSS को use किया जाता है, ठीक है, LAN क्या है, network का एक प्रकार है, local area network, आगे detail में पढ़ेंगे, LED light emitting diode, MOOC हमने teaching aptitude में भी मैसिव open online courses, अब आते हैं, internet और internet में, सो कल जैसे communication की case में मैंने आप लोगों को बताया था ना, interpersonal और intra-personal, क्या बताया था, जहां पर A आ गया, मतलब अपने आप से, आप लोगों ने, काफी students ने वो video शायद अभी तक नहीं देखिया, description box में लिंक मिल जाएगा, वैसे यहा internet तो आपको पता ही है, पूरे world में use होता है, कहीं भी जाके internet चला लीजिए, important terms है, full form से याद रखिये, सिरफ HTTP और HTTPS, hypertext transfer protocol, this is HTTP, IP address में IP का मतलब क्या होता है, internet protocol, internet protocol, जैसे हर एक person का अधार नंबर अलग होता है, आपके अधार नंबर से आपकी सारी चीज़ें लिंक है, आप कहीं भी जाओ, आपके अधार नंबर से आपकी पूरी जानकारे निकाल ली जा सकती है, आपकी identification है वो, जो कि किसे से भी match नहीं करेगी कभी भी है न, वैसे ही IP address हर एक computer जो internet को use कर रहा है, आज के तो समय पे तो हर एक computer laptop internet को use करता ही है, तो हर एक computer जो भी internet को use कर रहा हर एक computer का एक unique IP address होता है, जो कि उसको identify करने में मदद करता है, uniquely identify करने में मदद करता है, अब जैसे online frauds होते है न, तो online fraud बालों को कैसे पकड़ा जाता है, उनके computer को scan, उनके connection को पूरे को check करके IP address उनका ढूंड कर scan किया जाता है कि कि किस computer से, कहां से, कैसे ये fraud हुआ है, ठ spam and filters, email क्या होता है, electronic mail होता है, आप समने mail किया होगा, ये उसके इंदर आता है, social media, facebook, twitter, जहां पर लोग socially एक दूसरे से जुरते हैं, चीजें share करते हैं, e-commerce क्या होता है, कोई भी website जहां से आप business कर सकते हो, flipkart, amazon, global online, ये सब e-commerce, जैसे global online है, ये e-commerce नहीं है, ये educational website है, e- amazon, flipkart, और भी बहुत सारे हैं, जो कि online चीजों को बेचते हैं, और sale करते हैं, website किसका collection होता है, web pages का, छोटे-छोटे को web pages पहले बनाए जाते हैं, फिर उन सब pages को मिला दिया जाते हैं, उनको link करते हैं आपस में, फिर एक पूरी website बनती है, examples of web browsers, web browsers के example देखो, ये सब है, mozilla, firefox, opera mini, ये सब है web browsers, जो कि हमें internet access करने में मदद करते हैं, अब आप लोगों के पास google chrome होता है, फोन में, internet कैसे चलाओगे अगर google chrome ही नहीं होगा, नहीं चला पाओगे न, अंदर कैसे जाओगे, google तक ही नहीं पहुंचोगे, अगर ये web browsers आपके पास नहीं है, internet में ने बता दिया, अब आता है email, ये जहां पर भी term नजर आएगी, वो होती है, electronic mail, communication के लिए message वगरा share करने के लिए, ये आपको मदद करती है, इसमें आप कुछ भी attach कर सकते हो, image, audio, video, बड़ी से बड़ी file share कर दी जा सकती है, email के कुछ types होते है, to में आता है, उनका email address जिसको हमने mail भीजना है, subject में आता है topic की mail किस सर related है, यहां चाहो तो description या letter आप लिख सकते हो, कोई photo भीजनी है, कोई document भीजना है, तो यहां पर जाकर आप click करके upload कर सकते हो, जैसे whatsapp पे photo भीजते समय करते हो, send पे click करके इसको page दिया, ठीक है, इसके लावा दो चीज़े हैं CC और BCC, exam में पूछा जाता है, CC का मतलब होता है, carbon copy और BCC का मतलब होता है, blind carbon copy, ठीक है, carbon copy and blind carbon copy, यह देखो, यह भी एक PYQ में लेकर आई हूँ, BCC, blind carbon copy, blind का मतलब क्या होता है, अंधा, BCC के अंदर, जिन भी लोगों के नाम होते हैं, उन में एक दूसरे को नहीं पता चलता कि किस-किस को mail भीज़े, अब यहाँ पर दो नाम है, स्वामी और रमा, ठीक है, स्वामी को नहीं पता चल रहा, कि actual में और किसको यह mail भीजा गया है, तो blind हो चुके हैं, यह अंधे हो चुके हैं, ठीक है, डिटेल में already यह चीज़े हैं, email के previous air questions, explanation अगर नहीं देखी, comment कीज़े, link में share कर दूँगी, आगे आते हैं network के प्रकार, land, man और van, land का मतलब होता है local area, यहाँ पर होगा आगे, ठीक है, यह देखो, land, man और van, local area network, wide area network metropolitan area network, local, एक building है, एक building के अंदर office है, यहीं पर सिरफ सिरफ इतनी सी ही range इस network ही होगी, अंदर की ही devices को यह connect कर पाएगा, वो local area network, metropolitan एक city को connect करता है, जैसे, land ने रे को क्या किया, यह देखते हैं यहाँ पर, यह एक building है, इसमें हमने land से, इसको connect कर दिया, अंदर के computers को इस land से जोड दिया, दूसरे building है, इसमें भी हमने land जोड दी, तिसरे building वालों ने अपने अंदर के computers के लिए land यूज कर ली, अब इन सब land को जब हम मिला देंगे, तो क्या बन गया, एक बड़ा network बन गया, तो उसको man बोला जाता है, man का मतलब है metropolitan area network, और वैसे ही, अब जैसे एक man बना, वैसे दूसरा man, तीसरा man, चौथा man, इन सारे man को मिला करके, जो एक बड़ा network बन गया, उसको बोला जाता है, man, यानि की wide area network, तो सबसे छोटा है land, उसके बाद आता है man, ठीक है, उसके बाद आता है man, और सबसे बड़ा आता है van, man का एक example क्या है, man का एक example है, जो आ ठीक है, वो क्या करते हैं, वो पहले आपके, एक घर में केबल connection करेंगे, दूसरे घर में करेंगे, तीसरे में करेंगे, ऐसे करते हैं, यानि की metropolitan area network, यह देखो, यह इसका example है, van होता है internet, wide area network, पूरे वर्ड में, पूरे इंडिया में, पूरे इंडिया में, पर भी जाकर आप इसको यूज कर लीजिए ठीक है सेमी चीज़े रहेंगी सो ये है वाइड एरिया नेटवर्क सो ये ICT हमने कम्प्लीट आज कवर कर लिया है इसके अलावा स्टूडेंस एक और टॉपिक रहता है ICT में जो की है डिजिटल इनिशेटिवस डिजिटल इनिशेटिवस में हमने स्वयम, स्वयम प्रभा, मूख खुत पढ़ लिया था इसके लावा और भी सारे हैं जो कि इस वीडियो में कवर कर पाना मुश्किल थे तो फिर उसके लिए अगर वो वीडियो डिटेल में चाहिए जिसमें सिर्फ और सिर्फ डिजिटल इनिशेटिवस में दो हजार बाईस और थीज के आपके लिए लेकर आऊं कॉमेंट कर दीजिए तभी वो वीडियो में लेकर आऊंगी ओके तो थैंक यू सो मच पर वाचिंग दूसेशन and I wish you all the very best!